नवश्कार देवियों और सजनों मैं हूँ मनी स्कौर्ड मा दुर्गा की करपा हम सब पर बनी रहें ऐसी मैं प्रात्ना करता हूँ आज हम बात करेंगे अंग जोतिस यानि नमुरोलोजी के अंतरगत मुलांग एक वाले व्यक्ति के सभाव और वहवार की अंग जोतिस के मुताबिक हर इंसान की उसके जरम तिति के अधार पर उसकी अंग की एक अलग खास्ट या प्रकरती होती है इसी प्रकरती पर उस इंसान की खूबी, सौख, अच्छेया, बुराया, उसका सभाव ते होता है आपको अगर किसी की जरम तारिक पता है, तो आप आसानी से उस व्यक्ति के आचरण को समझ सकते हैं आज हम जानेंगे मुलांग एक में पैदा हुए लोगों के सभाव और विश्रिस्ताओं के बारे में यदि मुलांग एक में आपके लाइफ पार्टनर, लवर्स या फ्रेंट ने जनम लिया है तो आप भी उनके सभाव की कुछ विश्रिस बाते, उनकी जीवन सैली, उनकी जीवन की कुछ सीक्रेट्स और ऐसे कुछ रोशक बातों के बारों में जान सकते हैं सबसे पहले मैं आपको बता दू, मुलांग एक किन-किन जार्टों का होता है और कैसे निकालते हैं मुलांग एक का रहष्य के अंदरगर, जिस वक्ति का जनम किसी भी महीने की एक, दस, उननिस या 28 तारीक को हुआ है, तो उनका मुलांग एक होगा यानि कि आपका भी जनम इनमें से किसी एक तारीक हुआ है, तो आपका मुलांग एक होगा और मुलांग एक के स्वामी ग्रह होता है, सूरिय, सूरिय को जोतिस में आत्मा का कारे ग्रह माना गया है सूरी जीवन में सक्ति है आपके अंदर भी सूरी के होने वाले गुणों का संचार होगा और आपके अंदर भी अजिब सी एक उर्जा का देखने को मिलेगी मुलांग एक वाले व्यक्ति साही जीनगी जीना पसंद करते हैं इनमें नेत्रत करने की सक्ति काफी अच्छी होती है लेकिन कुछ हर्थ तक ये व्यक्ति हटी और एंकारी भी देखे पाए गए ऐसी प्रस्तिति मुलांग एक वाले व्यक्ति को प्रशनली एक सलह देना चाहूंगा कि आप अभीमान और स्वाभीमान दोनों में अंतर होता है दोनों की पैचान करके ही आच्रन करें भली बाती जाच कर लें जिससे आप स्वाभीमान समझ रहें कहीं वो आपका अभीमान का रूप तो नहीं ले लिया है यदि आप अभिवान से बज़कर स्वाभिवान तक सिमित रहेंगे तो आपकी गढ़ना शेष्टम लोगों में होगी क्योंकि आप में एक अतिम मैत्वाकांसी, अकर्सक और सही निंडे लेने वाले व्यक्ति मुलांग एक वाले व्यक्ति होते हैं एसे व्यक्ति निडर, सहासी और स्वाभी मानी होते हैं, जीवों में आने वाली कटनायों से बिलकुल भी नहीं घबराते हैं इन में से कुछ लोगों की रूची रिसर्च एंड डवलेमेंट कारियों में होती हैं जिसमें सफलता प्राप कर ये लोग समाज में काफी सम्मान भी पाते हैं और प्रतियों के प्रिक्षा में ऐसे व्यक्ति सफल होते देखे गए हैं इनके साथ पढ़ने वाले विध्यारती ताथ इन्हें पढ़ने वाले सिक्सक सभी लोग इनका सम्मान करते हैं मुलांग एक वाले व्यक्ति की आर्थिक इस्तिति की बात की जाए तो समाने तोर पर इनकी आर्थिक इस्तिति अच्छी ही होती है इनको धंगी कभी कमी रहती ही नहीं है यदि कभी धंगी कावी आउस्टता पड़ भी जाए तो ये मित्रों और समंध्यों से धन 31 असानी से कर लेते हैं हाला कि ये लोग अपनी सान और सौकत पर काफी धन खर्च करते वे नज़ाद आएंगे इन लोगों को मैं सला दूँगा आप लोगों को जुबा और सटा आधी का सौक पालने से बतना चीए अन्यता आपको हानी होगी और चापलूसों से भी आपको दूर बचके रहना चीए क्योंकि चापलूस आपकी धन हानी कर सकते हैं आर्थी किस्ति कैसी भी हो आप हमेशा राजा की दाज जीवन जीना पसंद करते हैं यदि विवहा और प्रेम सम्मदों की बात की जाए तो बहार से कटो दिखने के पश्चाद भी आपके अंदर एक बहुती म्रधूर और सरल्ग सभाव की प्रेमी चुपा होता है और प्यार को प्रकट नहीं कर पाते जिससे संक्तान को इनके प्यार की हमेशा कमी मैसुस होती है यदि मुलांग एक के कारेशेत की बात की जाए तो मुलांग एक वाले व्यक्ति अच्छे प्रबंदक, विचारक, सरकरी, अधिकारी, राज्यतिक होते हैं और जनम से नेत्रत्य के अच्छे नेता भी बन सकते हैं समाचार पत्रों पत्रिकाओं प्रिंटिंग प्रेस क्या दहार पर भी अच्छे वेक्ति अपने करेशे में सफल होते देखे गए यह जिनके यदि मुलांग एक वालों के स्वास्ति की बात की जाए तो इनकी जीवन सक्ति प्रबल होने के समानेता स्वास्ति पक्स अच्छा ही रहता है फिर भी हार्ट संबंदी प्रॉब्लम पेट संबंदी या आखों संबंदी रोग जीवन में सताते रहते हैं मुलांग एक के जाता कि अंदरगत केवल मन की बात को सुना ही पसंद करते हैं क्योंकि यह परंपरा के प्रती आद में सफलता प्राप कर सके उसके लिए आपको कुछ विशेश उपाय बनाता हूं मुलांग एक वाले व्यक जाक्तियों को सूरी की उपासना करनी चीए आदेती हर्देशों का पार्ट करने से आप यह आर्थिक स्वर्थी और मान सम्मान उयस्की प्राप्टी होगी प्रती वह आपको अपने पिता का सिवार लेना बिलकूल भीना भूलें क्योंकि सूरी पिता का रग रहे हैं वेदि आप उन्हेदा का सिवार लेते रहेंगे तो आपको जीवन में सफल होने से कोई नीर हो सकता आपके लिए हमेसा सुब दिशा रहे की इशान कौन आपके लिए सुपरंग रहेगा नारंगी पीला और सुनहरा यदि आप अपने ऑफिस तता अपने बैट्रूम के दफ पड़े बैट्री तो दीवारों को रंग का प्रियोग करते हैं तो आपका भागित चमक सकता है आपको चुगल खोर जुवा सट्टा आदि से हमेशा बच के रहना होगा साथी साथ आपको बता दू एहम आपका सबसे बड़ा चतु है और आपकी बड़ी कमजोरी भी है यदि इस चीज़ से बचके रहेंगे तो मुलांग एक वाले व्यक्ति जीवन के अंत्रगत हमेशा सरुषेष्टी साबीत होंगे और साथी साथ आप लोगों को बता दू आपको व्यर्थ के दिकावे से भी बसना चीए आपके लिए लखी डे की बात की जाए तो सुमबार और सुकुरवार इस दिन के कारें से आपको अमेशा सफलता प्राप्त होगी मुलांग एक वाले रक्तियों के लिए लखी मंत रहता है जन्वरी मई और सेप्टेमर मंत यह मंत आपके लिए मिल के पत्तर साबित हो सकते हैं लखी डेट्स के दरगत एक दस उननीस और अठाइस जो कि आपका मुलांग की तारीक है लखी श्टोन की बात की जाये तो आपका लखी श्टोन रहे मानकिया लखी यंत्र की बात करो तो आपको हमेशा सूरी यंत्र की उपासना करने चीए और साथ के साथ आपके इस्ट देता अभी सूरी देः और विश्णु भोगान है और आपके इलिए लखी या सुब मंत्र के हिरें मंत्र की तो आपके लिए मंत्र रहेगा ओम ग्रिणी सूर्याई नमा लकी दान के अंतरगर्द आपको गाजर और टमाटर का दान करना चाहिए तो मेरे प्रियर दर्शकों यह थी मुलांग एक वाले वेक्ट्यों की प्रस्नल विश्लेशना है और उनकी कुछ कम्या इसके अलावा आप पुल्ली में कोई दोस है और स पूची दिएके नमबर से संपर कर सकते हैं धन्यवाद